1899 netflix पे एयर हो चुका है and as it was expected show बहुत ही कंफ्यूजिंग है और लोगों को अपना सिर खुजाना पड़ रहा है। मोस्ट ऑफ द पीपल जिन्होंने ये शो देखा है, शो के प्लॉट को लेकर काफी ज्यादा कंफ्यूज है। तो आइए इसे एक्सप्लेन करते हैं इस वीडियो में। जैसा कि नाम से ही क्लियर है, शो स्टार्ट होता है ईयर 1899 में एक स्टीम शिप जिसका नाम है कर्बेरस, जो कि इंग्लैंड से न्यूयॉर्क जा रहा है। शिप पे कई पैसेंजर है जो दूसरे लैंग्वेज में बात करते हैं और शो को भी इसी तरह से मल्टीलिंगुअल रखा गया है। शिप के कई पैसेंजर में से एक है मोरा फ्रैंकलिन, एक डॉक्टर जो कि अपने भाई को ढूंढ रही है। मोरा को लगता है कि उसका भाई कुछ महीने पहले खोए हुए शिप प्रमीथियस पे था, लेकिन चीजें काफी अम्यूजिंग हो जाती हैं जब उन्हें प्रमीथियस ओशन में तैरता हुआ मिलता है। जब शिप का कैप्टन एरिक लार्सन प्रमीथियस को चेक करने के लिए जाता है तो उन्हें उस बंजर शिप पे एक बॉय मिलता है। एरिक उस बॉय को शिप पे वापस ले आता है। मोरा उसे अपने साथ रख लेती है। एक शिप के मिस्ट्रीज को समझने की कोशिश करता है। शिप पर एक मिस्टीरियस पैसेंजर भी है जो खुद को मोरा से डैनियल के नाम से इंट्रोड्यूस करता है। मोरा के एब्सेंस में डैनियल उस बॉय से मिलता है। एक को शिपिंग कंपनी से एक मैसेज आता है जिसपे लिखा होता है सिंक शिप, लेकिन एक न्यूयॉर्क जाने के बदले प्रमीथियस को लेकर वापस इंग्लैंड जाने का फैसला करता है, जिससे के पैसेंजर्स खुश नहीं हैं और विरोध में एक म्यूटिनी स्टार्ट करते हैं। लेकिन इतना ही नहीं, चीजें और ज्यादा मिस्टीरियस हो जाती हैं जब कैप्टन और मोरा को अपने फ्लोर में कुछ सैप्स मिलते हैं जो कि उन्हें अदर रियलिटीज में ले जाते हैं। इन दो रियलिटीज वे अपने मेमोरीज को रिलीव कर सकते हैं, मोस्टली बैड मेमोरीज। बात और ज्यादा बिगड़ जाती है जब शिप पे एक पैसेंजर की डेथ हो जाती है और शिप के पैसेंजर्स उस बॉय को इसका जिम्मेदार मानते हैं। जब म्यूटिनियस बॉय को पकड़ने के लिए मोरा के रूम में आते हैं तो वो वहां से गायब हो जाता है। एक को प्रमीथियस के पैसेंजर्स का लिस्ट मिलता है जिसमें मोरा का नाम भी शामिल है। इसी तरह की अजीब इंसिडेंट्स के बाद जैसे जैसे स्टोरी प्रोग्रेस होती है हमें पता चलता है कि ये सब कुछ जो हो रहा है ये सब बस एक सिमुलेशन है। डैनियल मोरा को बताता है कि वो उसका पति है और ये सब कुछ रियल नहीं है, लेकिन मोरा को कुछ भी याद नहीं क्योंकि उसकी मेमोरीज कंप्लीटली वाइप कर दी गई है। इतना ही नहीं, प्रमीथियस पे मिला हुआ बॉय का नाम एलियट है और वो मोरा और डैनियल का बेटा है। लास्ट के दो एपिसोड में हमें पता चलता है कि एलियट कोई बीमारी से मरने वाला होता है और उसे बचाने के डेस्परेट कोशिश में मोरा और डैनियल ने सिमुलेशन तैयार किया था। डैनियल मोरा को बताता है कि उसका भाई सियरियन ने सिमुलेशन पे कंट्रोल कर लिया है और वो जल्द ही लूप को रीसेट कर देगा जिससे मोरा की मेमोरीज फिर से वाइप हो जाएगी। लेकिन फिर हमें पता चलता है कि ऐसा दर्जनों बार किया जा चुका है और ना ही मोरा और सिर्फ किसी भी पैसेंजर्स को ये बात याद है। फिर हमें पता चलता है कि मोरा के पास कोई ऐसी की है जिससे वो वापस रियलिटी में जा सकती है। उस की के मिलने पे भी मोरा कुछ नहीं कर पाती क्योंकि उस की को एक ट्रायंगल बॉक्स में लगाया जाएगा जो कि उसके फादर हेनरी के पास है। तब डैनियल डिसाइड करता है कि वो सिमुलेशन के मेन फ्रेम को हैक करेगा और उसे रीप्रोग्राम करेगा और वो उसमें कामयाब भी होता है। जब फाइनल एपिसोड में डैनियल मोरा से दोबारा मिलता है तो मोरा पूछती है जब वो सिमुलेशन से बाहर निकलेगी तो क्या डैनियल वहां होगा, और डैनियल जवाब देता है कि वो हमेशा उसके साथ रहेगा। मोरा की को यूज करती है और मोरा एक्चुअल रियलिटी में सिमुलेशन से बाहर निकलती है और खुद को एक स्पेस शिप पे पाती है। शिप के बाकी सारे पैसेंजर्स उसी सिमुलेशन से जुड़े हुए हैं। हालांकि सिमुलेशन में शिप 1899 में सेल कर रहा था, रियलिटी में ये सब कुछ 2019 में हो रहा है। मोरा घबरा कर शिप के बाहर देखती है और पाती है कि वो स्पेस में है। मोरा शिप के कंप्यूटर पर चेक करती है, जिस पर उसे सभी पैसेंजर्स के लिस्ट और प्रोजेक्ट का नाम प्रोमेथियस होने का पता चलता है। और तभी कंप्यूटर पर उसके भाई का मैसेज आता है, जो कि उसे एक्चुअल रियलिटी में वापस आने के लिए स्वागत करता है। और डेविड बोवी के सॉन्ग स्टारमैन के साथ सीजन वन यही खत्म हो जाता है। शो का story overly complicated and unnecessary confusion से फिल्ड है, which was expected as it was made by the creators of the Netflix series Dark, which is also set in the year 1899. But this is not a review, it's an explanation video. So if you have any doubts, feel free to ask them in the comment section. Don't forget to like and subscribe. Till next time, it's goodbye.